हेलो फ्रेंड्स, आज की चर्चा की शुरुआत करते हैं। आज बाजार में जो ओवरसोल्ड मार्केट थी, जिसकी हम चर्चा भी हमने लास्ट एनालिसिस में किया था कि बाजार ना जबरदस्त तरीके से ओवरसोल्ड है, एक रिलीफ रैली बनती है। हमें लग रहा था इक्कीस छह सौ अस्सी तक शायद बाजार जाए, लेकिन वो इक्कीस छह सौ अस्सी को भी पार करके बाजार आ गया। और यहाँ पे जो गेम है वो खेला जा रहा है रिलायंस के मद्देनज़र। और दूसरा ये था कि बैंक थे ओवरसोल्ड, तो ओवरसोल्ड बैंक को जो है यूज़ किया गया, तो वहाँ से भी एक अच्छी खासी रिकवरी मिली, तो हैवी वेट HDFC bank के अंदर भी। और HDFC bank की जो वैल्यूएशन है वो भी बहुत सारे पैमानों पर रीजनेबल से अंडर वैल्यूड लग रहा है वो शेयर, तो वो भी एक रीज़न था। तो निफ्टी अगर हम देखें तो आज तीन सौ पिचासी पॉइंट चला और 1.8। अब ये जो सेटअप है जहां पर क्लोज दिया है, इसके लिए आपको और भयंकर तेजी के लिए एक दिन और इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन जब आप निफ्टी 50 की कैंडल पर आते हैं, कैंडल स्टिक चार्ट पर आते हैं, तो आप देखते हैं कि जहां निफ्टी ने क्लोज दिया है वो एक ऐसा एरिया है जहां पर एक्सपायरी से पहले यहीं पर अगर दो तीन मूव छोड़ दें तो यहीं पर सबसे ज़्यादा कंसोलिडेशन हुआ था इसी दायरे में, और यहीं से एक रेजिस्टेंस मिला था और इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट जो है दिखाया गया था, जो कि फॉल्स निकला और उसके बाद बाजार नीचे आ गया। तो अब बाजार इसी दरमियान घूमने की संभावना हमें लग रही है। तो अभी बाजार जो है 21,700 के आसपास है। हो सकता है कि बाजार 21,800 की तरफ भी कूच करे, और जहां से हमें ये देखना पड़ेगा कि रेजिस्टेंस आ रहा है या नहीं आ रहा है। बट काफ़ी अच्छी संभावना है कि वहां पर जिन लोगों ने इस गिरावट में तेजी की थी और ताकत दिखाई थी, उन लोगों को भी लगेगा यार 10 दिन में पैसे बन रहे हैं और 5-6% पैसे अगर इंडेक्स के शेयर में बन जाए 10-15 दिन में, तो वो प्रॉफिट बुक करने आ सकते हैं। तो सिलेक्टिवली जो शेयर्स इस गिरावट में थे वहाँ पर 4 से 6% के बीच में पैसा बनता हुआ नजर आएगा। अगर आपने उन शेयर्स को लिया था जो शेयर्स गिरावट में टूट रहे थे, स्पेशली देखिएगा रिलायंस में एक पुल बैक आ गया और बैंकों में आ गया, लेकिन बैंकों में वो ग्रोथ नहीं आई है जिसकी उम्मीद है। तो हो सकता है कि बैंक ही सबसे पहले जो है ऊपर से स्लिप हो। तो बैंकों पे अभी थोड़ा सा कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, और रिजल्ट में भी और प्राइस एक्शन में भी, बट there सवेर आ सकता है। तो अभी यहाँ पे देखिएगा रिलायंस ने 135 पॉइंट जो निफ्टी चला है ना आजकल, वो 135 पॉइंट रिलायंस से चला है। और देखिएगा जिस तरीके से बिहार में घटनाक्रम बदले हैं, अब देखिएगा अब ये तो आप लोग मान के ही चल रहे हैं कि भाई बीजेपी की सरकार तो बननी है। अब बीजेपी कितनी ज़्यादा जीतेगी वो अब है, और विपक्ष बिल्कुल नस्ते नाबूद कर दिया गया है। मतलब वो खुद ही अपने पैर पे उन्होंने कुल्हाड़ी मार ली है, खुद ही मतलब सबकी अपनी अपनी बंसी, अपना अपना राग जो है विपक्ष का है और उसका सारा बेनिफिट जो है बीजेपी को मिल रहा है। और यहाँ पे तो अगर बीजेपी का शासनकाल दोबारा से आएगा तो फिर अदानी जी के शेयर्स कैसे पीछे रह सकते हैं। तो आज अदानी पोर्ट और अदानी एंटरप्राइज दोनों के शेयर्स बेहतरीन तेजी दिखाते हुए, H D F C bank ज़बरदस्त तरीके से ओवरसोल्ड आज रिकवरी करता हुआ और एल एन टी में भी एक अच्छी तेजी। आज कमजोरी थी I T C में, इन्फोसिस में, सिप्ला में, एल टी I Mindtree में और टी सी एस। और मुझे लग रहा है कि ये जो I T pack है, लार्ज कैप IT को फिर भी आप थोड़ा सा देख सकते हैं, लेकिन मिड कैप IT में भी वैल्यूएशन स्ट्रेच है और IT हालांकि डिफेंसिव होता है, लेकिन मुझे लगता है कि शायद ये IT यहाँ पे सस्टेन नहीं करेगा और आने वाले एक से डेढ़ महीने में यहाँ पर पाँच सात परसेंट की गुंजाइश है नीचे आने की। उस समय हो सकता है कि बैंक होल्ड करने की कोशिश करें, बट आज रिलायंस में सारा पैसा डाला गया है और रिलायंस में H D F C bank में जो पैसा लगा हुआ था उसकी कुछ ना कुछ जो मनी है वो शिफ्ट हुई होगी एक्सपायरी के बाद। अब अगर हम देखें तो एडवांस डिक्लाइन रेशियो बारह सौ इक्यासी शेयर बढ़ने वाले थे, घटने वाले थे नौ सौ पाँच, और इतना ओवरसोल्ड मार्केट में एक रिकवरी बनती भी थी। और अब देखिएगा सरकारी कंपनियां फिर लीड करती हुई नजर आएंगी, क्योंकि जो कंफर्मेशन जैसे जैसे आती रहेगी तो Coal India, O N G C, Power Grid जैसे जो शेयर्स हैं जो इंडेक्स में भी हैं वो शेयर्स अच्छा करते हुए नजर आ रहे हैं। अब ओ एन जी सी भी चला आज, अब रिलायंस इंडस्ट्री में भी तेजी थी और सीधी बात है क्रूड ऑयल के प्राइस भी ऊपर की तरफ आए तो ओ एन जी सी को रिलायंस को वैसे भी बेनिफिट है। तो Coal India, Adani enterprise, Adani ports सब तेजी में थे। हीरो मोटोकॉर्प में भी चार परसेंट की तेजी थी और Bharat petroleum, Tata Motors, N T P C, Power Grid जैसे शेयर्स तेज थे। कमजोरी थी आज सिप्ला में, I T C में, इन्फोसिस, बट ये कोई ज़्यादा कमजोरी थी नहीं। और Nifty bank four five four four two, five seventy six point की तेजी के साथ बंद हुआ और वोलेटाइल रहा। लेकिन इन सब के बीच में एक चीज़ जिस पर मेरा जो ध्यान जा रहा है, जो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस नहीं दे रहा बाजार की तेजी के ऊपर, और ये लग रहा है कि निफ्टी बैंक कल, क्योंकि फाइनेंशियल निफ्टी की एक्सपायरी है और ये जो दायरा बनता है छियालीस हज़ार के आसपास और छियालीस चार सौ के बीच में, इस एरिया में अगर बाजार जाते हैं, हालांकि अभी यहाँ से दूर है, तो यहाँ पर एक तगड़ा रेजिस्टेंस है। तो अभी हमें ऐसा लग रहा है कि कल शायद बाजार 45,800 के इर्द गिर्द जा सकता है और 45,800 के आसपास एक रेजिस्टेंस जो है फेस कर सकता है बाजार, और दोपहर के दौरान वहाँ पर से पलटी मारने के भी चांसेस हैं, यानी कि वहाँ से भी नीतीश कुमार के चांसेस हैं, यानी कि पलटी मारने के मतलब वहाँ से रिवर्सल के चांसेस बनते हैं। और क्योंकि अब मीडिया में जो पलटी मारने का या रिवर्सल का जो संकेत है वो अब नीतीश कुमार जी के नाम से जो है मीडिया में चल रहा है। तो कुल मिलाकर हम अब उस पॉलिटिक्स में ज़्यादा नहीं जाते, तो यहाँ पे हमें लगता है कि भाई रिवर्सल के संकेत मिल रहे हैं। अब देखते हैं H D F C bank, Kotak bank, S B I, Axis, I C सब तेज थे। ऊपर से आई सी आई सी बैंक स्ट्रेंथ नहीं दिखा पाया, तो जिसकी वजह से निफ्टी बैंक ने आज जो तेज़ी दिखाई थी और पैंतालीस छः सौ साठ की, वहाँ से स्लिप हो गया, क्योंकि वहाँ से जो स्लिप हुआ था जो शेयर वो था आईसीआईसीआई बैंक, और आईसीआईसीआई बैंक का हैवी वेटेज है, और जिसके बाद एक सॉफ्टनेस आई। और कैंडल देखिएगा बड़ी ज़बरदस्त ग्रीन कैंडल बनी है, तो अभी जो है तेज़ी का फ्लो है, लेकिन तेज़ी का फ्लो जो है फाइनेंशियल निफ्टी की एक्सपायरी वाले दिन रिवर्स होने के चांसेस रहते हैं। तो कल हमें लगता है कि फर्स्ट हाफ तो तेज़ी का ही होना चाहिए, और फर्स्ट हाफ भी नहीं होगा तो एक घंटे के आसपास जो है बाज़ार अपने आप को सस्टेन कर पाया तो ठीक है, और उसके बाद अगर सस्टेन कर पाया तो थोड़ा सा और आगे बढ़ेगा, पैंतालीस आठ सौ छियालीस हज़ार भी जा सकता है, लेकिन वहाँ से फिर सस्टेन करने में तकलीफ होगी, क्योंकि जो बैंकों के रिजल्ट्स भी हैं और जिस तरीके का प्राइस एक्शन रहा है उसको देख के ऐसा लगता है कि वहाँ पे एक बार पोज आ सकता है और बाज़ार कहीं स्लिप ना हो जाए दोबारा से ऊपर से माइनस में, तो इसकी भी संभावना बनती है। तो निफ्टी बैंक अभी भी जो है कमजोरी दिखा रहा है, और निफ्टी बैंक में जो भी आपको तेजी के संकेत मिलेंगे वो ये जो बड़ी रेड कैंडल है जो sixty forty six thousand four hundred से बाजार क्रैक हुआ था, तब तक इसको ब्रीच करके ऊपर नहीं जाएगी, तब तक सेल ऑन राइज वाला ही मार्केट रहेगा। तो अब हमें ये लग रहा है कि जिसने भी आज सेल किया है उसको तो शायद इतना कॉन्फिडेंस नहीं होगा, लेकिन एक या दो दिन बाद जो लोग एवरेज करके सेल करेंगे आ, उनको चांसेस हो सकता है। तो अभी भी बाजार सेल ऑन राइज ही है, कोई ऐसा नहीं है कि आज की तेजी से कोई हमें हमारा ट्रेंड बदल गया है, ट्रेंड अभी भी नेगेटिव है। और निफ्टी बैंक में ट्रेंड हम कभी पॉजिटिव कहेंगे जब 46,000 के ऊपर बाजार क्लोज दे और फिर सब्सिक्वेंट क्लोजिंग 46,400 के ऊपर है। अब अगर हम बात करें आज तेजी कहाँ थी, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, कोटक, आज तो सारे बैंकों में तेजी थी, तो हालांकि IDFC first bank, Kotak Mahindra bank इसमें तेजी थी। और गिरावट के समय पे देखिएगा कोटक महिंद्रा बैंक में पिछले हफ्ते कितनी अच्छी अपॉर्चुनिटी आ रही थी, और आज जो है आप देखिए दो तीन दिन के अंदर ही मतलब तीन चार पाँच परसेंट पैसा बन रहा है। अगर आप अंडर वैल्यूड स्टॉक को ले रहे हैं, जो शेयर्स नहीं चले हैं, तो जो बॉटम फिशिंग वाली जो टेक्निक है इंडेक्स के शेयर्स में, वो जो है कारगर होती हुई दिख रही है अभी भी। और हो सकता है कि आपको H D F C bank भी चौदह सौ अस्सी तक जाता हुआ नज़र आए, और हालांकि इसमें अभी इतना रिलीफ आया नहीं है। अब वो क्रेडिट सुइस के 81 बॉन्ड्स के बारे में भी मिस सेलिंग का भी जो है न्यूज़ है, तो उन सब के बावजूद भी मैं, हमें लग रहा है कि एच डी बैंक में जो डैमेज हुआ है, तो अगर वो चलना भी होगा ना तो जो बायर है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब हर एक के पास है। और गिरावट में भी मुझे लगता है कि रिटेलर ने भी दब के लिया है, तो हो सकता है कि भाई एच डी बैंक थोड़ा सा कंसोलिडेट करके चले, अभी तुरंत ना चले, तो इसके बाद की भी संभावना हो सकती है। आज देखिएगा सब बायर थे, एफ I eyes एक सौ दस करोड़ की कैश में बाइंग, डी आईज तीन सौ तीन हज़ार दो सौ इक्कीस करोड़ की जो है कैश में बाइंग। तो आज डी आईज ने तो खरीदना ही था और डी आईज तो लगातार खरीद रहे हैं। बस आज क्या हुआ कि देखो डी आईज ने तो पिछले दो तीन दिन से खरीद रहे हैं, लेकिन क्या था इस बाइंग के सामने एक सेलिंग आ जाती थी, आज सेलिंग नहीं आई तो बाजार ऊपर सस्टेन कर गया। अब डी आईज कल फिर अगर मान लो बाय करेंगे तो फिर मुझे लग रहा है एफ I eyes एक बार फिर सेल कर सकते हैं, क्योंकि एफ I eyes ने आज अपने शॉर्ट्स तो काट लिए। तो देखिएगा इंडेक्स फ्यूचर्स में ग्यारह सौ सैंतीस करोड़ के शॉर्ट कवर किए, लेकिन अभी भी इस महीने में चौदह हज़ार करोड़ के शॉर्ट्स खड़े हुए हैं। इसके बाद अगर सेल्स में स्टॉक फ्यूचर्स में देखें तो आठ हज़ार एक सौ चौवालीस करोड़ के अपने स्टॉक फ्यूचर्स काट लिए, लेकिन अभी भी पाँच हज़ार एक सौ पंद्रह करोड़ खड़े हुए हैं। तो जो डेटा है वो आज फेवरेबल है तेजी वालों के, और चाहे वो एफ आईज़ के चाहे डी आईज़ के। अब लेकिन जो ऑप्शंस हैं वो इतनी बिकी हुई हैं, अगर आज भी देखेंगे तो बाईस हज़ार सात सौ सतहत्तर करोड़ की, तो ये अभी कॉन्फिडेंस नहीं दे रहा। पहला बाजार में कॉन्फिडेंस नहीं आने का रीज़न, पहला रीज़न बताया मैंने। दूसरा रीज़न आप ये देखिएगा, ये है इंडिया विक्स 15.68, 10% से ज़्यादा इंडिया विक्स आज फिर बढ़ गया। और पुट कॉल रेशो कंफर्टेबल, यानी कि पुट राइटर अब आ गए हैं ग्राउंड में, निफ्टी में तो आ गए हैं, और बैंक निफ्टी में भी थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ रहा है, बट कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। तो निफ्टी बैंक में अभी भी पुट राइटर डरे हुए हैं कहीं गिर ना जाए, तो अगर 200-400 और चलेगा तो पुट राइटर के अंदर भी कॉन्फिडेंस आएगा, तब वो लिखेगा। तो अभी पुट राइटर में कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। और देखिएगा इंडिया विक्स जिस तरीके से बढ़ा हुआ है, इसका रैशनलिटी समझिएगा। अगर ये इंडिया विक्स यहाँ पे घट चुका होता तो आप क्लियरली कहते हैं कि जी अभी भयंकर तेजी होगी। जब तक ये इंडिया विक्स बढ़ा हुआ है तब तक रिवर्सल के चांसेस हैं, यानी कि ऊपर से सेल होने के चांसेस हैं बाजार में। ऑप्शंस के प्रीमियम दोनों साइड बढ़े हुए हैं। फिर एक तारीख को वोट ऑन अकाउंट, यानी कि जिसको आप बजट बोल रहे हैं वो है। तो कुल मिला मिला के जो एक तारीख वाली जो ऑप्शंस हैं, क्योंकि एक तारीख को निफ्टी की भी एक्सपायरी है, तो वहाँ पर एक बार बाजार को वोलेटाइल अगर नहीं रखोगे तो ऑप्शंस के प्रीमियम नहीं मिलेंगे। तो ऑप्शंस के जो सेलर हैं तो बाजार में भी दोनों साइड के मूव मारेंगे। तो मुझे इसलिए भी लग रहा है कि इंडिया विक्स इतना हाई है तो एक बार वोलेटिलिटी ऊपर से नीचे की तरफ भी आएगी, मतलब ऊपर बाजार जाएगा तो एक बार ऊपर से भी सेलिंग आएगी। डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज अभी फ्लैट ही है, हालाँकि अभी 20 पॉइंट प्लस में था तो फ्लैट ही है। और ब्रेंट क्रूड जो है 82.90 पे आ गया, जो मेन रीज़न है जो आप देख रहे हैं कि रिलायंस ओ एन जी सी जो कंपनीज़ हैं उनमें एक अच्छा मोमेंटम जो है देखने के लिए मिल रहा है। उसके बाद अगर हम बात करें निफ्टी के अंदर तो ऑप्शन चेन के जो डेटा है वो क्या कह रहे हैं, तो ऑप्शन देखिएगा बाईस हज़ार के ऊपर ही ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप हुआ है अभी, और नीचे भी कोई खास ओपन इंटरेस्ट है नहीं। इक्कीस आठ सौ पे देखेंगे तो बत्तीस हज़ार, और देखिएगा ओवरसोल्ड बाजार था तो बड़े प्लेयर इस बात को जानते थे कि थोड़ा सा बाजार ऊपर आएगा ना तब बेचेंगे, तो कॉल अभी भी नज़दीक की नहीं बेची जा रही है। तो हो सकता है कि कल आपको इक्कीस आठ सौ अटैम्प्ट होता हुआ नजर आए, और इक्कीस आठ सौ पे एक रेजिस्टेंस है, हो सकता है खींचते खींचते इक्कीस आठ सौ पचास तक ही बाजार चला जाए। लेकिन अगर फाइनेंशियल्स में सेलिंग स्टार्ट हो गई फिर इक्कीस आठ सौ होल्ड नहीं होएगा और यहीं से रिवर्सल के चांसेस बनेंगे। लेकिन इक्कीस हज़ार छः सौ के ऊपर एक अच्छी खासी पुट राइटिंग है, बढ़िया वाली पुट राइटिंग है। इक्कीस सात सौ के ऊपर भी अच्छी खासी पुट राइटिंग हुई आज, बट अभी ये नई नवेली पुट राइटिंग है। तो बाजार जो है अभी भी मुझे लग रहा है कि कल भी इक्कीस पाँच सौ नीचे की तरफ और इक्कीस आठ सौ पचास ऊपर की तरफ इस रेंज में रहता हुआ नजर आ सकता है। और थोड़ा सा नैरो देखेंगे तो इक्कीस छः सौ से इक्कीस आठ सौ की जो रेंज बनती है। और निफ्टी बैंक के अंदर अभी भी देखिएगा कॉल राइटर और पुट राइटर दोनों 45,500 पे खूब बढ़ के खड़े हो गए। और ओपन इंटरेस्ट देखिएगा आज एक लाख अट्ठाईस हज़ार चार सौ छियासी कॉन्ट्रैक्ट पैंतालीस पाँच सौ की पुट में भी हो गए, यानी कि पुट राइटर के अंदर कॉन्फिडेंस आज लौटता हुआ नजर आया। और अगर कॉल साइड में देखें तो 94,000 कॉन्ट्रैक्ट्स हैं। तो ये भी एक बार बयां कर रहे हैं कि भाई अभी 200-300 पॉइंट का कल आपको एक गैप अप देखने के लिए मिल सकता है। ऊपर की तरफ अगर छियालीस हज़ार पे भी देखेंगे तो एक लाख पचास हज़ार, एक लाख इक्यावन हज़ार कॉन्ट्रैक्ट ही हैं। हालांकि ये जो एक्सपायरी है ये थोड़ी सी शॉर्ट है क्योंकि बुधवार को होगी, क्योंकि अभी मंथली एक्सपायरी थी तो इस एक्सपायरी में थोड़े से दिन भी कम रहते हैं। तो मुझे लग रहा है कि इसमें भी जो रेंज है वो शायद बयालीस सॉरी पैंतालीस आठ सौ तक शायद कल बाजार आपको खुलते हुए मिल जाए, छियालीस हज़ार तक भी जा सकता है। फिर छियालीस से छियालीस चार सौ के बीच में एक अच्छा रेजिस्टेंस है। और नीचे की तरफ हमें लग रहा है कि फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास और एक अच्छी सपोर्ट है, वहाँ पे एक पुट राइटिंग भी है। तो ब्रॉडर रेंज देखिएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड से forty six thousand four hundred, क्योंकि इंडिया विक्स बहुत ज़्यादा है इसलिए इस तरीके के बड़े लेवल्स आपको सोचना चाहिए। और नीचे की तरफ अगर हम देखें तो अगर एक नैरो देखें तो forty five thousand two hundred से forty five thousand eight hundred के बीच में शायद बाजार आपको मूव करता हुआ नजर आए। तो इस चर्चा में बस केवल इतना ही। वीडियो में जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.